तो दोस्तों अभी जो जंक पार्ट लगा था वो सारा रिपेयर हो चुका है और अंदर से हमने ये डामर कोटिंग लगा दिया है। तो दोस्तों अभी बाहर का जो फिनिशिंग होता है वो ऐसे लाफी भर के किया जाता है। आप देख सकते हैं वीडियो के अंदर लाफी भरने के बाद दोस्त, दोस्तों इसको बराबर ऐसे घिसा जाता है ताकि अच्छे से फिनिशिंग आ जाए। और फिर फिनिशिंग आने के बाद एक और लेप होता है जो लगाना होता है और इसके बाद ऐसे एक पेपर आता है, वो पेपर से सारे पार्ट की घिसाई होती है। इसके बाद दोस्तों ऐसे पेपर लगा के बाकी के पार्ट को बचाया जाता है और painting जो पार्ट में आप देख सकते हो painting हो चुका है। थोड़ा कलर अलग आया है क्योंकि बहुत ही पुराना गाड़ी है, 25 साल पुराना है और फर्स्ट टाइम ये पेंट हुआ है तो कलर डिफरेंस बहुत ज़्यादा आया है। आप देख सकते हो दोस्तों सारा जो दरवाज़ा वाला पार्ट था वो रेडी हो चुका है। इसके बाद दोस्तों ये brakelight वगैरह जो निकाला था उसको हम फिर से लगा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ कि ब्रेक लगाने से ये लाइट जली नहीं, तो हमने आगे स्टेयरिंग के नीचे वाले हिस्से में चेक किया तो पता चला कि हमारा जो ब्रेक स्विच है वो बिगड़ गया है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो वीडियो में हमने पूरा ब्रेक स्विच नया डाल दिया। जैसे ही हमने ब्रेक स्विच पूरा नया डाला तो आप देख सकते हो वीडियो में कि जो लाइट है वो ऑन होने लगी है। तो दोस्तों अभी जो मेरा ब्रेक है वो रिपेयर हो चुका है। तो दोस्तों ये आप देख सकते हो हमने लाइट वगैरह भी लगा दिया है। दोस्तों ऐसे ही वीडियोस अगर आपको देखना अच्छा लगता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना ना भूलें। और दोस्तों अभी ये मेरा कार कंप्लीट हो चुका है, थोड़ा इसका हाइट बढ़ाने का है वो काम बाकी है, लेकिन वो हम बाद में कराएंगे। तो वीडियोस देखना मत भूलना। अभी हम ट्रैवल करेंगे ये वाहन से अलग-अलग जगह पे और वहाँ के वीडियोस भी दिखाएंगे। और दोस्तों ये गजब टैलेंट लगाया भैया ने और बहुत ही शानदार तरीके से मेरा जो विंडो है इन्होंने फिट कर दिया। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.